हेलो दोस्तों फिर से स्वागत है आपका अपने प्रिये चैनल सी आर सिंग सर के चैनल पर आज हम नाइन्थ क्लास का चेप्टर थ्री एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स कॉंसेप्ट मैप के द्वारा जानने वाले हैं बहुत ही जल्दी हम पूरे चैप्टर को रिवाइज करने वाले हैं बहुत ही कम समय के अंदर अगर आपको इस चैप्टर को अच्छे पेकार से समझना है तो आप रफ कोपी या फिर फेर कोपी आप लेकर बैठेंगे साथ-साथ इस मैप को इन पॉइंट्स को बहुत सौट में आप नोट करेंगे और जिसके द्वारा आप बहुत ही जल्दी पूरे चैप्टर का रिवीजन कर पाएंगे सबसे पहले हमारे पास है लौ आफ केमिकल कंबिनेशन केमिकल जो होते हैं रसाइन जिसको कहते हैं इसको हम किस प्रिकार से कंबाइन कर सकते हैं जोड सकते हैं इसके हमारे मेंट two parts होते हैं दो लौज हमारे यहां पर दिये गए हैं नाइंध खिलास के अंदर फर्स्ट हमारे पास law of conservation of mass law of conservation of mass की अगर हम बात करते हैं इसके अंदर क्या होता है कि mass जो होता है दर्विमान जो होता है किसी भी reaction के अंदर वो ना तो created किया जाता है ना ही उसको destroy हम कर सकते हैं बस उसको one direction से another direction के अंदर shift कर देते हैं मिस रियक्टेंड से प्रोडक्ट के अंदर उसको कनवर्ट कर देते हैं। धरिवमान जो होता है, ना तो उसको हम उत्पन कर सकते हैं, ना ही उसको हम नस्ट कर सकते हैं। जैसे कि example आप देख सकते हैं, C plus O2, carbon को जो हम oxygen के साथ जोड़ते हैं, हमारा बनता है CO2, यहां carbon का mass होता है 12 gram, oxygen का mass होता है 32 gram, और CO2 जो होता है, दोनों को combine करके बनेगा 44 gram, means पहले जो हमारे mass था, उसको हमने create नहीं किया, वो पहले था ही, हमने इसको एक direction से another direction के अंदर shift कर दिया, पहले वो 44 था, बाद रहें वो 44 है, it means that mass can neither be created nor be destroyed, next हम आते हैं law of constant proportion, constant का मतलब क्या होता है, constant का मतलब होता है निश्चित, means अनुपाद जो होता है, इसको compound जो होता है, वो consist होता है, elements के साथ जो combined है, उनसे ही consist होता है, means element जब आपस में combined करते हैं, तब हमारा बनता है compound, जैसे कि हमारे पास दो elements है, hydrogen और oxygen, क्या है है hydrogen और oxygen, तो hydrogen और oxygen का जो mass है, इन hydrogen और oxygen से मिलके बनाए हमारे पास compound, water, water जो होता है, इसमें hydrogen का मास होता है, 2, oxygen का मास होता है, 16, दोनों को हम एक दूसरे से divide करेंगे, ratio हमारा निकल काएगा, 1 ratio 8, इसको हम निश्चत अनुपाद का नियम कहते हैं, इसको हम दूसरे example के द्वारा इस प्रकास से समझ सकते हैं, हमारे पास जो water है, pond water है, या फिर lake क water है, या mineral water है, या फिर हमारे पास water है, sea water, समद्र का पानी है, तो सारा जो पानी है, चाहे हो हमने lake से प्राप्त किया है, या फिर हमने sea से प्राप्त किया है, समद्र से, या फिर हमारे पास mineral water है, सब के अंदर water का formula H2O रहेगा, और उसके अंदर जो proportions हैं, जो अनुपाद ह means law of constant proportion के नाम से जानते हैं आगे हम next जो points हैं उनको जान लेते हैं atoms and molecules में next हमारे पास आता है Dalton's atomic theory Dalton's जो scientist थे उन्होंने अपने एक theory दी और इसके अंदर बताया गया atoms जो होते हैं atoms को हम बहुत ज़्यादा tinny particle बोलते हैं यह particles बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं साथ-साथ यह individual particles होते हैं जिनको हम द्वारा से divide नहीं कर सकते हैं इन particles को हम individual particles बोलते हैं जिन particles को हम further divide नहीं कर सकते साथ-साथ हम बात करेंगे कि यह जो particles होते हैं इनका identical mass होता है मिस एक particle का बराबर mass होता है जिसे हमारे चौक है तो इसके जो हर एक जो पार्टिकल्स होंगे हर एक जो कंड होंगे उनका जो मास है वो सबका एक जसर रहेगा लेकिन साथ इनकी जो chemical properties हैं वो भी same रहेंगे क्यों? क्योंकि वो same elements से मिलके बने हैं अगर इनका different mass रहता है अलग अलग मास रहता है और इनकी properties भी हमारी different होती हैं तो ये बने हुए होंगे different elements से अलग अलग elements से मिलकर ये बने होंगे अगर इनको combine करते हैं हम same ratio के अंदर हमेशा ही हम इनको combine कर सकते हैं same ratio के अंदर Dalton's atomic theory के कुछ हमारी पास points थे आगे हमारे पास next topic है atom atom जो हमारे पास होता है ये smallest particle होता है element का element जो है इनका सबसे छोटा जो particle है means कोई भी जो element है उसको divide करते जाएं divide करते जाएं divide करते जाएं last जो particle हैगा जो सब सब smallest particle है जिसको आप डिवाइड नहीं कर सकते means जो individual है और tiny particle है इसी को atom के नाम से जानते हैं हर एक जो atom होता है वो सो करता है सभी के सभी chemical properties को हर एक atom की अलग-अलग अपनी chemical properties होती हैं यहां हम दो term और इसके अंदर use करते हैं atom में ही atomic mass और existence of atom atomic जो mass होता है हो mass of atom है जो equal रहता है हमेशा ही 1 upon 12 mass of carbon atom carbon के बार है atom के mass के बराबर रहता है यह आपको confirm इसको याद रखना चाहिए किसके बराबर होता है equal to हमारे पास है 1 upon 12 mass of carbon atom अगर हम बात करते हैं existence की कि कि किस प्रकार से जो है exist करता है तो यह बहुत सदा reactive रहता है और free state के अंदर यह पाया जाता है अगर यही combined state के अंदर पाया जाता है तो यह form कर देता है ions क्या form करता है ions ions जो होते हैं यह हमारे पास mono atomic हो सकते हैं और poly atomic हो सकते हैं mono atomic के अंदर जो ions सिर्फ एक ही atom से मिलके बनते हैं उसको हम mono atomic ion कहते हैं जो ions एक से अधिक atom से मिलकर के बनते हैं इनको हम poly atomic ions कहते हैं यह आप ध्यान रखेंगे इसका एक और हमारे पास last topic बचा है इसको और आप देखेंगे इसको erase करके हम द्वारा से start करते हैं हां जी बेटा हमारे पास molecules के बाद last topic atoms के बाद last topic हमारे पास आया है concept map में ही molecules का molecules के अगर हम बात करें यह smallest particle होते हैं जो किसी elements के और compounds के होते हैं मिस element or compound के smallest particle है सबसे सोटे जो कन होते हैं इसको हम molecules बोलते हैं properties जो हमारी होती है किसी भी सवस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस्वस जो होते हैं, वो same type के, same type के यहाँ पर atoms से मिलके बनावी होते हैं, यहां देख सकते हैं, हूमो का मतलब वैसे भी क्या होता है? Same होता है, Humo same atomic atom, same atom से जो मिलके बनते हैं, इसको हम homo atomic बोलते हैं, ज cannabis क्या है? O2 है, means oxygen, ये सिर्फ किसे मिलके मनेगा और और ओसे यहांपर एटम्स क्या है cuma के अंते हैं नैटोजन अन-पास ऑक्शीजन है ऐसी फॉसप्रस है तो सेमh टाइपके टाइटम से मिलकर के बनते हैं हेत्रा कि मॉल्재क्व वह होते हैं German होता है डिफ्रेंट जो डिफ्रेंट टैप के अटम से मिलके बनते हैं जो हमारे पास मोलिक्यूल्स है उनको हम हेट्रो एक मोलिक्यूल्स कहते हैं आगे हमारे पास आता है सब्सका है जानते हैं जैसे कि हम बात करते हैं हमारे पास ह्ट्रो है अहां में कि unpredict हम इसके लिफ्ल्स हम झालते हैं इस की हम करेंगे मुअ क्पास में इसकी करेंगे इस के साथ मीलिकूस जो रिक sait इस से नरष शौन यहां पर अगर चाघना है तो यहां पर आता कुछ भी नहीं है तो आप लगाएंगे आप पर वन ऑक्सियन का सुता है 16, complete हमारा क्या बना, 2 एंजा 1, और 16 कितने हो गई, 18, 18 U, U क्या है, atomic mass unit है, जिसको पहले हम AMU denote करते थे, और अब हम फिलाल इसको small U में denote करते हैं, next हमारे पास है, formula unit mass, पूरे अगर हम formula का mass निकालते हैं, atoms का और ions का, उसको हम formula unit mass के नाम से जानते हैं, जैसे कि हमारे पास है NaCl, sodium chloride, यहाँ sodium जो होता है, इसका mass 23 U होता है, chlorine जो है, इसका mass 35.5 U होता है, इनके कोई भी molecules नहीं दे रखे हैं, जो नहीं दे रखे होते हैं, उसके जगे हम 1 का use करते हैं, sodium का mass होके 23 प्लस एक element का लेनेक बाद, next element पर जब हम जाते हैं, तो हम क्या करते हैं, प्लस किया, कोई molecule Cl2 वगरा, Cl3 वगरा नहीं है, कोई भी नहीं होता था हम 1 लेते हैं, के हमारे पास आएका 58.5 U इसके बाद लास्ट हमारा जो है इसके अंदर Atomicity का है Atomicity Atomicity के मतलब number of atoms present in one molecule एक molecules के अंदर कितने atoms present होते हैं उसको हम Atomicity कहते हैं इसकी example के अगर हम बात करें जैसे हमारे पास आरगन और हीलियम है, आरगन, हीलियम नियॉन, जीन ओन, क्रिप्टॉन रिड़ॉन, जितनी भी हमारी noble gases होती है, इनके अंदर सिर्फ एक ही atom present होता है, इसलिए इनको mono atomic कहते हैं, mono means one, atomic means atom mono atomic one atom जिन molecules के अंदर, दो atom present होते हैं, इसको हम die atomic बोलते हैं, die means two atom means atom जिसके अंदर चार होते हैं चार means tetra tetra atomic जिसके अंदर 8 atom होते हैं उसको हम octa atomic के नाम से जानते हैं तो इस परकार से बहुत ही short video के अंदर हमने complete chapter के topics को revise किया है अगर आप चाहें तो comment section में आप बता सकते हैं कोई भी अगर आपका topic weak है तो उस topic पर हम पूरी detailed video विस्तार से video बना सकते हैं आपको समझाने के लिए यही हमारा करतव्य है आगे भी अगर आप ऐसी वीडियो चाहते हैं या फिर अपने किसी मन पसंद topic पर video चाहते हैं तो comment करके आप बता सकते हैं अगर आप इस channel पर नए आए हैं तो हमारे channel को आप subscribe करें बिटा वीडियो पसंद आई है तो like करें आगे notification प्राप्त करने के लिए bell icon को press करें ओके बिटा thank you thank you so much बढ़ते रहिए आगे बढ़ते रहिए ओके बाय जैन जै भरत